नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
पारा शिक्षकों का आकलन परीक्षा के आवेदन तारीख बढ़ी। Jharkhand के सहायक अध्यापक पारा शिक्षक की प्रथम आकलन परीक्षा के लिए अब 30 दिसंबर तक आवेदन जमा होगा। परीक्षा में सफल पारा शिक्षकों के मानदेय में 10 फीसदी की बढ़ोतरी की जाएगी। जैक जल्द ही इस संबंध में अधिसूचना जारी करेगा। जैक द्वारा पूर्व में आवेदन जमा करने की तिथि 7 अक्टूबर तक निर्धारित की गई थी। जैक द्वारा फिलहाल परीक्षा की तिथि घोषित नहीं की गई है। बता दें, सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली के अनुसार आकलन परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रमाण पत्र का सत्यापन होना अनिवार्य है। राज्य में शिक्षकों के प्रमाण पत्र सत्यापन की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना द्वारा अलग अलग जिलों के लिए प्रमाण पत्र सत्यापन की अलग अलग तिथि निर्धारित है। पश्चिमी सिंहभूम, जामताड़ा, बोकारो, गुमला, सिमडेगा, खूंटी, गोड्डा, लातेहार, गढ़वा, देवघर, हजारीबाग, पलामू और साहिबगंज को 15 अक्टूबर तक, वहीं गिरिडीह को 31 अक्टूबर तक का समय दिया गया है। Ranchi में मैच को लेकर मकानों की छत पर तैनात रहेंगे हथियारबंद सुरक्षाकर्मी। Jharkhand की राजधानी Ranchi में 9 अक्टूबर 2022 को भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच एक दिवसीय क्रिकेट मैच खेला जाएगा। भारतीय क्रिकेटरों के साथ साथ विदेशी मेहमानों की सुरक्षा के लिए Ranchi पुलिस ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। क्रिकेटर्स की सुरक्षा को लेकर Ranchi पुलिस पूरी तरह से सतर्क है। Ranchi में भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच होने वाले international one day cricket match की सुरक्षा में भारतीय पुलिस सेवा के चार अधिकारी तैनात रहेंगे। इनकी मदद के लिए उनतीस डीएसपी को ड्यूटी पर लगाया गया है। इनके अलावा इंस्पेक्टर, दरोगा और जमादार रैंक के 500 पुलिस पदाधिकारी को भी सुरक्षा ड्यूटी में लगाया गया है। बता दें, ओवरब्रिज के निकट स्थित होटल रेडिसन ब्लू से जेएससीए स्टेडियम तक चप्पे चप्पे पर पुलिसकर्मियों को तैनात किया जा रहा है। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना से किशोरियों को मिलेगा लाभ। राज्य सरकार अब राज्य की किशोरियों को नई योजना के तहत लाभ देगी। इसके लिए प्रयास शुरू किए जा चुके हैं। राज्य के जिलों के उपायुक्त को इस बाबत आदेश भी दिया जा चुका है। कई जिलों ने इसकी शुरुआत भी कर दी है। साथ ही इस नई योजना के बारे में बताना भी शुरू कर दिया है। बता दें, चतरा जिले में निकाली गई सूचना में बताया गया है कि अब राज्य में पूर्व की तरह मुख्यमंत्री सुकन्या योजना की जगह सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत लाभ प्रदान किया जाएगा। चतरा में जिला प्रशासन ने इस सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के लाभ और शर्त के बारे में बताना शुरू कर दिया है। सूचना में कहा गया है कि आठवीं क्लास से बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाली लड़कियों को अब सुकन्या योजना की बजाय सावित्री फुले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ दिया जाएगा।
रिम्स में चौंसठ पदों पर भर्ती के लिए एक नवंबर से करें आवेदन। जेएसएससी ने रिम्स में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके तहत बैकलॉग के चौंतीस व नियमित रिक्तियों के तीस समेत कुल चौंसठ पदों पर नियुक्ति की जाएगी। जेएसएससी ने उक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए एक नवंबर से उनतीस नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया है। दो दिसंबर तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन का प्रिंट आउट लेने के लिए पाँच दिसंबर तक लिंक उपलब्ध रहेगा। सात दिसंबर से नौ दिसंबर तक आवेदन में संशोधन के लिए पुनः लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। मैच को लेकर Ranchi की ट्रैफिक व्यवस्था बदली। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला Ranchi के जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम में रविवार नौ अक्टूबर को खेला जाएगा। दोनों ही टीमें शुक्रवार को Ranchi पहुँच चुकी है। वहीं मैच के लिए ट्रैफिक पुलिस ने स्टेडियम से जुड़ने वाले रास्तों की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किए हैं। वाहनों के आने का रूट व पार्किंग की अलग व्यवस्था की गई है। इस मैच पर संकट के बादल छाए हुए हैं। ऐसे में यह वनडे मुकाबला बारिश से प्रभावित भी हो सकता है और क्रिकेट फैंस को निराशा कर सकती है। बता दें, राजधानी में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच रविवार को वनडे मैच होगा। इस दौरान बारिश कुछ देर के लिए बाधा पहुँचा सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार रविवार को आसमान पर आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। लोहरदगा में उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र में गरीबों को नहीं मिल रहा राशन। लोहरदगा जिला अंतर्गत पेशरार प्रखंड के उग्रवाद प्रभावित सीरम पंचायत में तीन माह से जन वितरण प्रणाली के दुकानदार द्वारा राशन नहीं दिया जा रहा है। इससे नाराज सैकड़ों ग्रामीण शुक्रवार को समाहरणालय पहुंचकर जिला आपूर्ति पदाधिकारी लोहरदगा को हस्ताक्षर युक्त ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में ग्रामीणों ने कहा है कि सीरम पंचायत प्रखंड पेशरार जिला लोहरदगा के ग्राम सीरम पहाड़गिर कुर्से के तीन सौ से अधिक कार्डधारी हैं। हम सभी कार्डधारियों का राशन विगत तीन चार माह का राशन डीलर महावीर सिंह खेरवार द्वारा नहीं दिया जा रहा, जिससे हम सभी को परेशानी हो रही है। वहीं डीलर श्री सिंह द्वारा मनमानी ढंग से राशन वितरण में गड़बड़ी भी की जा रही है। ग्रामीणों ने अनुरोध किया है कि सभी राशन कार्डधारियों की समस्याओं को देखते हुए उचित रूप से बकाया राशन मुहैया कराया जाए। dumka पीड़िता का शव पहुँचते भड़का आक्रोश। dumka में पेट्रोल डालकर जला दी गई पीड़िता का शव आज dumka पहुँचा। मौके पर गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे भी पहुँचे। आक्रोशित लोगों ने आरोपी राजेश राउत को जनता के हवाले करने की मांग की है, जबकि पुलिस ने न्यायालय में पेश करने के बाद उसे जेल भेज दिया। चार घंटे बाद जाम हटा। बिहार Jharkhand को जोड़ने वाली dumka भागलपुर रोड में नोनीहाट के पास गम और गुस्से में ग्रामीणों ने रोड को जाम कर दिया था। बता दें, dumka जिले के जरमुंडी थाना क्षेत्र के भालकी पंचायत के भरतपुर गाँव में जिस उन्नीस वर्षीय युवती को पेट्रोल डालकर जनता जला दिया गया था, उसका शव शनिवार को dumka पहुँचा।
सरकारी स्कूलों के मानसिक टेस्ट की कॉपियों के मूल्यांकन में गड़बड़ी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं तक के मानसिक टेस्ट की कॉपियों के मूल्यांकन में गड़बड़ी मिली है। किसी बच्चे ने सिर्फ प्रश्न लिखा तो किसी ने गलत उत्तर। कई कॉपियों में एक जैसे आंसर भी लिखे गए हैं, इसके बावजूद उन्हें पूरे नंबर मिले। मामला जमशेदपुर का है। दरअसल जिले के सरकारी स्कूलों में उपायुक्त विजया यादव ने हर माह नौवीं से बारहवीं क्लास तक के विद्यार्थियों का टेस्ट लेने का निर्देश दिया था। उक्त निर्देश के आलोक में सभी स्कूलों में पिछले माह टेस्ट लिया गया था। स्कूल के शिक्षकों द्वारा नब्बे फीसदी कॉपियों का मूल्यांकन किया गया, लेकिन उसी में दस फीसदी कॉपियों की जांच प्रशासनिक अधिकारियों से कराई गई। इसमें बड़े पैमाने पर लापरवाही पाई गई। शिक्षकों ने ना ही परीक्षा को गंभीरता से लिया और ना ही कॉपियों की जांच ही सही तरीके से की है। नेतरहाट स्कूल में उन्नीस नियुक्ति एक साल से लटकी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए पिछले एक साल से प्रक्रिया चल रही है। आवेदन जमा होने के एक वर्ष बाद भी नियुक्ति प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी। पिछले वर्ष अक्टूबर में विद्यालय में उन्नीस पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए आवेदन लिया गया था। इस दौरान विद्यालय के एक और शिक्षक सेवानिवृत्त हो गए। वहीं एक शिक्षक इस वर्ष नवंबर में सेवानिवृत्ति हो जाएंगे। शिक्षकों की कमी से विद्यालय में पठन पाठन प्रभावित हो रहा है। बता दें, विद्यालय में शिक्षकों के सैंतालीस पद स्वीकृत हैं, लेकिन इसमें से सिर्फ सत्ताईस ही कार्यरत हैं। पिछले वर्ष उन्नीस पद के लिए लगभग 1650 अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया था। गुमला में प्रतिबंधित मांस बिक्री का खुलासा। Jharkhand के गुमला जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र के सुखड़ी गांव में शनिवार को कुछ लोगों के द्वारा गोकशी कर प्रतिबंधित मांस बिक्री किए जाने का मामला प्रकाश में आया है। मिली जानकारी के अनुसार सूचना मिलने पर पुलिस गांव पहुंची तो पुलिस को देखकर बेचने और खरीदने वाले भागने में सफल रहे। पुलिस ने एक व्यक्ति को जो कि खरीदने आया था उससे पूछताछ कर रही है। पूछताछ के दौरान उस व्यक्ति ने पुलिस को बताया है कि प्रत्येक शनिवार बरवे नगर गांव निवासी सुल्तान खान अपने कुछ सहयोगियों के साथ मिल्यानुसार एक्का के बागान में गोकशी कर मांस बेचने का काम करता है। लातेहार में नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म। लातेहार सदर थाना क्षेत्र के रेलवे स्टेशन के समीप बीती रात एक नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। जानकारी के अनुसार नाबालिग अपने घर से ऑर्केस्ट्रा देखने लातेहार रेलवे स्टेशन आई हुई थी। इसी दौरान युवकों ने नाबालिग को बहला फुसलाकर रेलवे स्टेशन के समीप ले जाकर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। नाबालिग ने इसकी जानकारी लातेहार थाना पुलिस को दी। लातेहार थाना पुलिस ने मामले को संज्ञान में लेते हुए सामूहिक दुष्कर्म में संलिप्त सभी आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। सीआरपीएफ जवान की मौत, खुद के राइफल से चली गोली। Jharkhand के लातेहार जिले के महुआडांड़ थाना क्षेत्र अंतर्गत सीआरपीएफ 218 बटालियन बांसकरचा के जवान मिराजुद्दीन मापनो 40 वर्षीय की मौत शनिवार सुबह गोली लगने से हो गई। इस संबंध में सीआरपीएफ के अधिकारियों ने बताया है कि जवान मेराजुद्दीन सुबह नौ बजे पाँच नंबर मोर्चे पर संतरी ड्यूटी में तैनात था।
इसी दौरान लगभग सवा नौ बजे इसके मोर्चे से गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी, जिसके बाद बटालियन के सीआरपीएफ के जवान और अफसर मौके पर पहुंचे तो देखा कि स्वयं के इंसास राइफल से गोली चलने से घायल जवान खून से लथपथ पड़ा हुआ है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.